नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकुर सामा, AutoFresh.in से लर्न एवरी डिटेल सीरीज़ में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही स्पेशल प्रोडक्ट solution Finish. ये प्रोडक्ट है जो इस तरह के ब्लैक Trims को फिर से रिस्टोर करता है। ये धूप में यूवी रेस के कारण वाइट हो जाते हैं, पूरे ब्राउनिश वाइनिश वाइटिश इफेक्ट आ जाता है। तो कैसे इस प्रोडक्ट से हम इस तरह के जितने भी Trims या प्लास्टिक पार्ट्स आपकी गाड़ी पे हैं उनको फिर से पूरी तरह से ब्लैक रिस्टोर कर सकते हैं। आइए स्टेप बाय स्टेप समझते हैं कि इस प्रोडक्ट को लगाने से पहले कैसे साफ़ किया जाता है, कौन से कौन से products यूज़ किए जाएंगे और लास्ट में इस प्रोडक्ट को कैसे अप्लाई करते हैं और अप्लाई करते हुए क्या गलतियां नहीं करनी है जिसके कारण इसकी आपको छः महीने से एक साल की लाइफ मिल सके। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहला स्टेप बाय स्टेप को हमने इसमें ब्रेक डाउन किया है। फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो इस solution Finish के रिजल्ट्स के लिए है, deep cleaning of plastic surfaces. तो STEP 1 से शुरू करते हैं, deep cleaning of plastic surfaces. So guys, deep cleaning के लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हम एक स्ट्रॉन्ग क्लीनर या डीग्रीसर को यूज़ करें, उसको अच्छे से इस पर स्प्रे करें और इसको ब्रश करके इसको अच्छे से साफ़ किया जाए। तो हमने यहाँ पर ये डीग्रीसर को स्प्रे कर दिया है। अब आपको कोई ब्रश लेके इसको अच्छे से साफ़ करना है। ब्रशिंग बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आप ब्रश अच्छे से नहीं करेंगे तो इसके जो ग्रूव्स के अंदर मिट्टी फंसी हुई है वो अच्छे से नहीं निकलेगी। और ब्रश हो जाने के बाद माइक्रोफाइबर्स को यूज़ करके इसको बहुत अच्छे से क्लीन कर लेना है, वाइप डाउन कर लेना है। अगर ज़रूरत लगती है तो एक बार और भी कर सकते हैं। क्लीन करने के बाद थोड़ी देर हमें वेट करना है जिसके कारण इसकी पूरी जो वाइट वाइट है वो पूरा आपको अच्छे से दिख सके और बट डस्ट फ्री हो गया हो जाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ओल्ड है और काफ़ी ज़्यादा डिट्रॉइट है। अगर आप देख सकते हैं तो इसके ग्रूव्स में बहुत सारी मिट्टी फंसी हुई है। तो हम इसमें एक बार और क्लीनिंग करेंगे और इस बार हम इसकी क्लीनिंग के लिए थोड़ा सा हार्ड ब्रश यूज़ कर रहे हैं। तो पहले हमने इस तरह का सॉफ्ट ब्रश यूज़ किया था क्योंकि इसकी मिट्टी बहुत ज़्यादा फंसी हुई है, तो मैं थोड़ा सा हार्ड ब्रश यूज़ कर रहा हूँ इस पर, जिसके कारण ग्रूव्स में से सारी मिट्टी बाहर आ सके।
सो गाइज़, आप लोग देख सकते हैं कि हार्ड ब्रश से यूज़ करने के बाद काफ़ी मिट्टी हम ग्रूव्स में से निकाल चुके हैं। कहीं कहीं अभी भी थोड़ा बहुत वाइटनेस मुझे दिखाई दे रहा है, अदरवाइज़ काफ़ी अच्छे से हम इसको साफ़ कर चुके हैं। तो पहला स्टेप है कि आपको इसको अच्छे से पहले ग्रूव्स में से मिट्टी निकाल लेना है। दूसरा स्टेप के लिए हम एक प्रोडक्ट हमेशा रिकमेंड करते हैं, ये डिटेल मैक्स का प्री वाइप है, ये आईपीए क्लीनर है गाइस, इसको यूज़ करना बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये आपके पहले लगाई हुई सब तरह की डैशबोर्ड पॉलिश या सिलिकॉन ड्रेसिंग्स को रिमूव करेगा। Solution Finish को लगाने से पहले ड्रेसिंग्स और सिलिकॉन्स को रिमूव करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइए स्टेप नंबर टू को देखते हैं कैसे किया जाता है और कैसे हम इस क्लीन्ड फाइबर पार्ट पे से पैनल वाइप से हम क्लीनिंग करेंगे। तो पैनल वाइप को स्प्रे करना है सब जगह। स्प्रे करने के बाद हल्का सा ब्रश लेना है और ब्रश से पैनल वाइप के ब्रशिंग यहाँ पर भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये जितने भी ब्लैक Trims होते हैं इसमें ग्रूव्स होते हैं, तो अंदर तक क्लीनिंग बराबर से होना चाहिए। सरफेस के साथ साथ में अंदर Deep Cleaning भी बहुत इम्पॉर्टेंट है, तो ही आपको Solution Finish का लाइफ मिलता है। साफ़ हो जाने के बाद आपको माइक्रोफाइबर से इसको वाइप कर देना है अच्छे से। ये आपका हो गया आईपीए क्लीनिंग। एंड इसके बाद फिर थर्ड स्टेप में हम देखेंगे Solution Finish को कैसे अप्लाई करते हैं और कैसे आप सेमी परमानेंटली अपनी Trims को हमेशा के लिए ब्लैक कर सकते हैं। यस गाइस, तो Solution Finish को कैसे अप्लाई करना है, सबसे पहले आपको इसको बहुत अच्छे से शेक करना है। Solution Finish जो ये प्रोडक्ट है ये वेजिटेबल ऑयल बेस्ड प्रोडक्ट है और ये natural black vegetable oil based dye है, तो ये प्लास्टिक्स और रबर्स और Trims पे काम करता है। इसको हम कैनवास रूफ पे भी लगा सकते हैं जो कि इंडिया में बहुत कम है, बट इस तरह की प्लास्टिक की Trims की fading का इशू सबसे ज़्यादा है। और यस गाइस, हम आपके बहुत सारे इसके बारे में हमें सवाल मिले हैं और इसलिए आज ये वीडियो हम लेके आ रहे हैं। राइट गाइस, तो Solution Finish को कैसे लगाना है, आप इसके लिए कोई कोटिंग का पुराना ब्लॉक भी यूज़ कर सकते हैं या इस तरह का कोई पैड भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको स्टेप बाय स्टेप अपन देखते हैं। बहुत कम लगता है, थोड़ा सा ड्रॉप्स लेने हैं इसको इस पर, और एक बार इस पर ड्रॉप्स आ गए फिर आपको जहाँ पर भी Solution Finish को लगाना है उसको वहाँ पर ऐसे मसाज करना है।
अच्छे से इसको अप्लाई कीजिए, जहाँ जहाँ पर भी आपको वापस से ब्लैकनेस रिस्टोर करनी है वहाँ वहाँ पर इसको अच्छे से अप्लाई करना बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा कम पड़ेगा और लेना पड़ेगा। गाइस, इसको लगाते हुए एक चीज़ का ध्यान रखना है। आज इस वीडियो में तो ये पैनल हमने गाड़ी पे से खोल के टेबल पे रखा हुआ है। अगर आप गाड़ी पे डायरेक्ट लगा रहे हैं इसको तो बाकी के जितने भी आसपास के पार्ट्स हैं उनको मास्किंग टेप से आपको कवर करना है, जिसके कारण ये ब्लैक डाई आपके पेंट पे ट्रांसफ़र ना हो। अगर गलती से पेंट पे ट्रांसफ़र हो भी जाती है तो इमीडिएटली आप माइक्रोफाइबर से वाइप कर सकते हैं और उसको रिमूव कर सकते हैं। इसको एक बार या दो बार अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। आपका ट्रिम कितना ज़्यादा पुराना है, कितना ज़्यादा वाइट हो गया है, उस पर डिपेंड करता है कि ये एप्लीकेशन एक बार करना पड़ेगा या दो बार करना पड़ेगा। जनरली दो एप्लीकेशंस में अच्छे से सारे से सारे स्टिम बहुत अच्छे से रिस्टोर हो जाते हैं। रिस्टोर हो जाने के बाद आपको सिर्फ एक हल्का कपड़ा लेके ऊपर से एक्सेस को रिमूव कर देना है। लगाने के बाद एक्सेस को रिमूव करना ज़रूरी है क्योंकि, और ये आपका एक्सेस आपने रिमूव कर दिया and then the trim is complete. अगर आप देख सकते हैं तो ये Trims इतने गंदे थे और हमने Solution Finish से इसको बिल्कुल ब्रांड न्यू जैसा रिस्टोर कर दिया है। सो गाइस, ये मेड इन यूएसए की कंपनी है। Solution Finish बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है, one of its kind product है। इंडिया में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं हम आजकल। ज़्यादातर सारी एसयूवीज़ में बाहर बहुत सारा Trims आ रहा है और वो Trims सारे थोड़े दिनों में ही वाइट हो जाते हैं। जो भी हम ड्रेसिंग्स या पॉलिशेस लगा रहे हैं वो एक या दो वॉशेस में निकल जाती हैं। इंडियन कंडीशंस में हमने ये देखा है कि ये Solution Finish ऑलमोस्ट छः महीने तक ब्लैकनेस को रिस्टोर रखता है। तो गाइस, ये वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं और इस तरह के और वीडियोस लेके ज़रूर से आते रहेंगे। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ऑटो फ्रेश चैनल में हम आपका इस तरह से और वीडियो बनाते रहेंगे और इस तरह के यूनिक products आपके सामने लाते रहेंगे। Happy detailing guys.